दोस्तों अनार विटामिन सी का एक बहुत अच्छा माध्यम है अनार का जूस पीने से पाचन क्रिया अच्छी होती है साथ ही इसका इंटी आक्सिडेंट गुन कील मुहासों की समस्या को दूर रखने में फायदे मन्द है अनार खाना स्वास्थे के लिए बहुत अच्छा हो होता है ये एक ऐसा फल है जिसके बीज और शिलके में भी कई गुन होते हैं अनार का सेवन करने से दिल से जुड़ी बीमारियों में बचाव होता है एक और जहां इसके स्वास्थे से जुड़े कई फायदे हैं वहीं खुशूरती निखारने के लिए भी इसका इस्तेमाल क किया जाता है अनार में बरती उम्र के लक्षनों को कम करने का विशेश गुन होता है हर रोज अनार का जूस पीने से चेहरे पर निखार आता है साथ ही ये कील मुहासों की समस्या में भी फायदे मंद है इसके अलावा अनार के और भी कई फायदे हैं जिसके बारे में बहु उने वाले फायदों के बारे में बताते हैं नमबर वन सूरज की तेज रोशनी से बचाव अनार सूरज की नुकसान दाए क्यूवी के रनों से तोचा को सुरक्षित रखने का काम करता है अनार के छिलकों में संब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं जो की नेचरल तरीके से समस्या में अनार विटामिन C का एक बहुत अच्छा माध्यम है अनार का जूस पीने से पाचन क्रिया अच्छी होती है साथ ही इसका इंटी आक्सिडेंट गुन कील मुहासों की समस्या को दूर रखने में फायदिमंद है नमबर त्री इंटी एजिंग गुन अनार में उच मातरा में विटामिन A, E और C होता है ये विटामिन बढ़ती उम्र के लक्षनों को जल्दी आने से रोकते हैं ये तोचा की महीन रिखाओं और जुरियों को जल्दी आने से रोकता है नमबर फोर नई कोशिकाओं के निर्मार में अनार तोचा की उपरी परत को सुरक्षित करने का काम करता है साथ ही ये कोशिकाओं के निर्मार में भी महत्वپूर्ण भूमी का निभाता है जिस से चेहरे पर निखार आता है नमबर five मोश्चर करने के लिए अनार तौचा को हाइडडरेटेड रखने का काम करता है अनार की वीजों से निकले तेल का इस्तेमाल तवचा को कोमल और मुलायम बनाए रखता है नमबर सेक्स, क्लीनर के तौर पर अनार के छिलके को पीस कर उस से चेहरे पर मसाज करने से डेट स्किन साफ हो जाती है साथ ही ब्लाक हेड्स की समस्या भी दूर हो जाती है आप चाहें तो इसे ब्रांच शुगर और हनी के साथ मिला कर भी लगा सकते है नमबर सेवन, रक्त बढ़ाने में अनार हैं सहायक खून का स्तर बढ़ाने के लिए डॉक्टर सबसे पहले अनार खाने के लिए ही कहते हैं अनार के बीच शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं इससे रक्त बनता है नमबर ए रक्त के शुगर लेवल को कंट्रोल करता है अनार के रस में फ्रुक्टोज होता है जिससे रक्त का शुगर लेवल नहीं बढ़ता है अधिकतर अन्य फल और उनके रस का सेवन मधुमे के रोगियों को कम करने की सलाह दी जाती है लेकिन वे अनार का सेवन कर सकते हैं दोस्तों अब साथ ही हम अनार के उपयोग भी जान लेते हैं अनार का रस निकाल कर इसका सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है अनार को सलात के रूप में भी उपयोग किया जाता है अनार के दानों को किसी भी सूप में गारनेश करके उपयोग किया जा सकता है अनार के तरह के वेंजन जैसे रायता, कस्टर्ड, आइसक्रीम, केक आदी बहुत सी चीजों में उपयोग होता है जो की खाने में बहुत स्वादिस्ट लगता है एवं सेहत के लिए फायदेमंद भी होता है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद औ और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सबसक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू